नमस्कार हेल्थ इंडिया चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ काव्या आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैफ्रोन यानि की केसर के बारे में तो आईए जानते हैं कि हमारे सरीर पर केसर के क्या कुछ फायदे होते हैं आपको बता दे कि हॉर्मोन के लिए भी केसर का लोग उपयोग करते हैं साथ ही इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि रात में सोने से पहले अगर आप केसर वाली चाय पीएंगे तो आपके सरीर में क्या कुछ फायदे होंगे केसर दुनिया की सबसे महंगी और लोप्रिये मसालों में से एक इन्हें क्रोक साइवर्स नामक एक फूल से इकठा किया जाता है कई औसदी गुनों की मौजूदगी के कारण केसर का इस्तमाल हर घर में किया जाता है कई लोगों को केसर वाला चाय पीना बहुत पशंद होता है हालकि उन्हें इस बात की जानकारी नहीं होती है कि केशर व वाली चाय पीने से इस सुजहत के लिए क्या फायदेमंद है कुछ रिसर्च में यह कहा गया है कि केशर इंसुलिन सेंसिटिव में सुधारक है यानि कि आपके दाविटीज को भी कंट्रोल कर सकता है और ब्लड सुगर के लेवल को भी कंट्रोल रखने में काम करता है केशर मे सेफ्रोनल जैसे कंपाउंड पाए जाते हैं जिनका सरीर पर सांथ प्रभाव पड़ता है अगर आप सोने से पहले केशर वाली चाय पीएंगे तो आपके दिमाग और सरीर को काफी आराम मिलेगा और रात में नींद भी अच्छी आएगे केशर पाचन से जुरी समस्याओं को भी कम करने में मदद कर शकता है रात में केशर वाली चाय लेने से पाचन तत्र पर अच्छा प्रभाव पड़ता है और किसी भी तरह की बेचैनी से राहत मिलती है वहीं आपको बता दे कि केशर में क्रोसिटीन और क्रोशिन जैसे लुक्षान को कम करते हैं और ऑक्सिडेटिव स्ट्रस से बचाते हैं केशर वाली चाय पीने से आपको चंता तनाओं और डेप्रिशन जैसे मानसिक परिशानियों से भी रहत मिलती है आपको बता दे कि किशर आपके सिहत के लिए कितना फायदिमंद है आपको इस वीडियो से लेके आपके सरीर के अंदर तक को काफी जादा फायदे पहुचाता है इसी के साथ हमने आपको इस वीडियो में बताया है कि आखर केशर के क्या कुछ लाब है अगर आप रात में केशर वाली चाय पीकर सोते हैं तो आपके सरीर पे क्या कुछ फायदे होंगी साथ ही अगर आपको बता दे तो आपका डाइविटीज और ब्लेड प्रिशर दोनों ही कंट्रोल रहेगा। तो फलाल के लिए इतना ही आपको हमारे द्वारत दी गई जानकारी कैसे लगी हमें कमिन कर जरूर बताएं। साथी चैनल को सब्सक्राइब करें, फेस्बुक पेज को लाइक करें, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।